हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आरे ट्यूब चैनल स्वागत है आप सभी का दोस्तों आज के वीडियो में एक बहुत खास पौधे के बारे में बात करने वाले हैं वीडियो में जो पौधा आपको दिखाई दे रहे से मेथी का पौधा कहते हैं इसके बहुत सारे आफसेदी फायदे हैं आई आज जानते हैं इसके कुछ आफसेदी फायदों के बारे में दोस्तों जिन लोगों को सुगर की समस्या है उन्हें मेथी का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि मेथी का दाना जो है कार्बोहाइडरेट के औस सेषर करने में मदद करता है बिना औसोसित किया हुआ कार्बोहाइडरेट बलड सुगर के जो लेबल को बढ़ाता है इसके अलावा दोस्तों जिन लोगों का वजन काफे वढ़ गया है उनके लिए भी मेथी जो है रामबाड का कारी करता है क्योंकि यह कब्ज को दूर करने का कारी करता है सुवह खाली पेट मेथी दाना खाने से भूख कम लगती और मोटा मेटाबोलिजम को बढ़ाता है इस तरह से भूख कम लगने से वजन में नियंतरण होता है जिलनों की immunity strong नहीं होती है उन्हें भी मेथी का सेवन करना चाहिए मेथी के दाने में सैपनी नामे के compound होता है या सक्तिसाली एंटी वेक्टिरल प्रापर्टी से भरपूर होता है जो हमारे सरीर की रोग प्रतिरोदर चमता को बढ़ाता है दोस्तों इसके अलबा पूस्शों में एक testosterone करके hormone होता है या hormone sperm count और fertility को बढ़ाता है मेथी दाना खाने से या hormone अच्छे से सरजित होता है और इसमें मदद मिलती है मेथी दाना खाने से cholesterol कम होता है मेथी दाना में 48-50-50-50 तक fiber होता है जो सरीर से कुलिस्टार को कम करने में मदद करता है इसके अलबा दोस्तों मेथी में एंटिफलेमेंटरी गुड़ पाया जाता है एंटिफलेमेंटरी का मतलब होता है कि जो सूजन को कम करने में मदद करता है इसके अलवा दोस्तों इसका जोडों में जो दर्द होता है और जो जोडों में दर्द से जो सूजन हो जाता है शरीर में अगर ऐसे समस्या है तो मेथी के सिवन जरूर करें बालो में भी मेथी लगाने से काफी ज़्यादा फायदे होते हैं बालो मेथी लगाने से डेंटरब के समस्या खतम हो जाती है या बालो के ग्रोथ के लिए भी काफी अच्छा होता है दोस्तों आप जानते हैं कि मेथी दाने को हम कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं मेथी के दानों को पूरी रात एक कप पानी में एक चमच भी गो दें और सुबह खाली पेट उसे उबाल कर पी लें ऐसा करने से आपको निशीत रूप से फैदा होगा मेथी के दानों को अंकुरित करके भी खाया जाता है इसे सलात की तरह भी खा सकते हैं इसके अलबा दोस्तों जो है जब हम सबजी बनाते हैं तो हम चाहें तो इसमें एक चमच मेथी डालके सबजी बना सकते हैं हरबल टी में भी मेथी के दाने का इस्तमाल किया जा सकता है। मेथी के दाने सेहत के लिए काफ़ जादा फायदे मंद होते हैं। आयरवेट के इसाब से मेथी अनेक रुगों की दवा है। इसके दाने का प्रियोग मसालों के ससत और सधी के रूप में भी किया जाता है। मेथी के दाने में खूप सारे बिटामिन और मिरल्स पाय जाते हैं। मेथी के दाने को तड़का लगाने के लिए भी इस्तमाल किया जाता है। बिसके अरवा दोस्तों मेथी का तेल को गांट पर लगाने से जो लोगों को गठिया के समस्या होती है या गठिया में जो दर्द के समस्या होती है एंटिफ्लमेंटरी गुड़ भी होता है तो सूजन भी कम करेगा और जो लोगों को गठिया के समस्या में दर्द को काफ़ी जादा रहात मिलाएगा और दोस्तों आपको बता दें कि मेथी में कई उसोधी गुड़ो न्यूट्रेंट्स पाया जाते हैं जो डाइबिटीज को भी कंट्रोल करते हैं मेथी का पानी के सेवन करने से पाचान समझे समस्या आसानी से दूर हो जाती है अता आप इसका एक चम रोगी हैं जैसे जिनको कब्ज किसे कैद रहती हुने सेवन करना चाहिए मेथी के सेवन से कब्जिका इलाज होता है इसके अलवा दोस्तों उल्टी को रोकने के लिए मेथी का प्रयोग कर शकते हैं मासिक धर्ण में होने वाले विकार मेथी का प्रयोग कर शकते हैं प्रसो के दानों में दर्द निवारक गुड़ पाया जाता है मेथी का चूड़ सेवन करने से पूरे सरीर का दर्द कम हो जाता है तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही उम्मीद करता हूं इस वीडियो मैंने आपको बहुत सारी नहीं जानकारी दिये अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ जरूर शेयर करें चैनल पर नहीं है तो जो को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें थैंक्यू फर वाचिंग वीडियो थैंक्यू वीडियो